नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। देश में कोरोना संक्रमण की स्थिति आने वाले वक्त में बढ़ेगी या घटेगी, कई आंकड़े सामने आ रहे हैं। देश में वैक्सीन की क्या स्थिति है और इसे लेकर किस तरह की तैयारी की जरूरत है, इस पर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने बयान दिया है। हर्षवर्धन ने कहा, कोरोना संक्रमण के मामले में कम हो रही संख्या का ट्रेंड हमारे सामने है, हम उसे उसी तरह रखेंगे। जब सही वक्त आएगा तो वैक्सीन की प्रक्रिया, उसकी ट्रेनिंग, स्टाफ और दूसरे जरूरी खर्च राज्य और केंद्र सरकार को रणनीति बनाकर पूरा करना होगा। उन्होंने यह पाया कि भारत में कोरोना संक्रमण के मामले में गिरावट आ रही है। फरवरी तक भारत में चालीस हजार कोरोना संक्रमितों के रहने का अनुमान है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो को एयर एम्बुलेंस से चेन्नई भेजा गया। कोरोना से संक्रमित होने के बाद फेफड़े के संक्रमण से जूझ रहे झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो को एयरलिफ्ट करके चेन्नई ले जाया गया। बता दें कि सोमवार को चेन्नई से आए फेफड़ा रोग विशेषज्ञों की देखरेख में उन्हें शाम छह बजकर पैंतीस मिनट में एयर एम्बुलेंस से वहां भेजा गया। झारखंड मुक्ति मोर्चा के डुमरी के विधायक जगरनाथ महतो का फेफड़ा ट्रांसप्लांट भी करना पड़ सकता है। इससे पहले उन्हें मेडिका हॉस्पिटल में वेंटिलेटर से हटाकर एमको मशीन पर डाला गया था। बता दें कि एमजीएम अस्पताल के डॉक्टरों की देखरेख में अब जगरनाथ महतो का चेन्नई में ही इलाज होगा। मोराबादी में धरना पर बैठे अभ्यर्थियों को प्रशासन ने थमाया नोटिस। राजधानी रांची के मोराबादी मैदान में अपनी मांगों को लेकर धरना पर बैठे अभ्यर्थियों को जिला प्रशासन ने नोटिस थमाकर मैदान खाली करने का आदेश दिया है। आदेश का उल्लंघन करने वालों पर आपदा प्रबंधन एक्ट के तहत कार्रवाई की चेतावनी भी दी गई है। बता दें कि एसडीओ समीरा एस द्वारा इस संदर्भ में नोटिस जारी किया गया है। आपको बता दें कि jtet पंचायत सचिव एवं जैप परीक्षा परिणाम संबंधी अपनी मांगों को लेकर अभ्यर्थी धरना पर बैठे हैं। ऑनलाइन ऑफलाइन कंटेंट से वंचित विद्यार्थी माने जाएंगे ड्रॉप आउट। राज्य के सरकारी स्कूलों के जिन बच्चों को ऑनलाइन ऑफलाइन कंटेंट नहीं मिल पा रहे हैं वे ड्रॉप आउट माने जाएंगे। वैसे बच्चे जिन्हें डिजिटल कंटेंट नहीं मिल पा रहे हैं, न ही स्कूलों से चाइल्ड इंटाइटलमेंट की सुविधा मिल रही हो और न ही शिक्षक द्वारा नाम प्रस्तावित किया गया हो, उन्हें ड्रॉप आउट माना जाएगा। बता दें कि स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने जिलों से ऐसे बच्चों की स्कूलवार संख्या मांगी है। राज्य में 2020-21 में साठ हजार चार सौ चौवालीस ड्रॉप आउट छात्र छात्राओं को शिक्षा से जोड़ने का लक्ष्य रखा गया था। दुर्गा पूजा के दौरान मोबाइल वैन से होगी कोरोना की जांच। दुर्गा पूजा के दौरान कोरोना संक्रमण के नियंत्रण को लेकर जिला प्रशासन की ओर से कई कदम उठाए जा रहे हैं। इसे लेकर सोमवार को उपायुक्त छवि रंजन ने अपर जिला दंडाधिकारी रांची, अनुमंडल पदाधिकारी सदर रांची, अनुमंडल पदाधिकारी बुढ़ू आदि और चिकित्सकों के साथ महत्वपूर्ण बैठक की। बैठक के दौरान उपायुक्त ने दुर्गा पूजा के दौरान संक्रमण से नियंत्रण को लेकर आवश्यक दिशा निर्देश दिए हैं। दुर्गा पूजा के दौरान पंडालों के आसपास कोविड नाइन्टीन की जांच की जाएगी। मोबाइल वैन के माध्यम से लोगों के सैंपल लिए जाएंगे।
झारखंड में बत्तीस खिलाड़ियों की जल्द होगी सीधी नियुक्ति। झारखंड में होनहार एवं प्रतिभाशाली बत्तीस खिलाड़ियों को पहले चरण में राज्य सरकार एक माह के अंदर सीधी नियुक्ति देगी। मुख्यमंत्री hemant Soren ने स्पोर्ट पोर्टल की शुरुआत करते हुए यह बातें कही है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार खेल और खिलाड़ियों की स्थिति सुधारने के लिए प्रयासरत है। राज्य सरकार की कोशिश है कि अन्य मदद के साथ आने वाले महीनों में योग्य एवं प्रतिभाशाली खिलाड़ियों को सीधी नियुक्ति की जाए। आदिवासी धर्म कोड की मांग को लेकर राज्यव्यापी रैली आज। आदिवासी धर्म कोड की मांग को लेकर मंगलवार को पूरे राज्य में रैली निकाली जाएगी। आयोजन अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद की ओर से किया जाएगा। इसके माध्यम से प्रखंड स्तर से लेकर जिला स्तर तक राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन सौंपकर धर्म कोड की मांग की जाएगी। यह जानकारी पूर्व शिक्षा मंत्री सह परिषद की प्रदेश अध्यक्ष गीताश्री उरांव ने दी है। राशन कार्ड के लिए आवेदनों की जाँच करेंगे शिक्षक। राज्य के सरकारी स्कूलों के शिक्षक जन वितरण प्रणाली की दुकानों के लिए राशन कार्ड के आवेदनों की भी जाँच करेंगे। राशन कार्ड के लिए लोगों द्वारा दिए गए ऑनलाइन और ऑफलाइन आवेदनों का शिक्षक वेरिफिकेशन करेंगे। आवेदन देने वाले संबंधित व्यक्ति राशन कार्ड के लिए योग्य है या नहीं यह देखेंगे। शिक्षकों की रिपोर्ट के आधार पर ही उनका राशन कार्ड बन सकेगा। बता दें कि शिक्षकों को 31 अक्टूबर तक आए आवेदनों का वेरिफिकेशन कर अपनी रिपोर्ट देनी है। चासनाला कोलरी के ठेका मजदूरों ने अर्धनग्न होकर किया धरना व प्रदर्शन। Dhanbad SAIL colliery division Chasnala colliery के खदान में कार्य करने वाले ठेका मजदूरों ने सोमवार को अर्धनग्न होकर सेल प्रबंधन के खिलाफ मुख्य द्वार पर जमकर हो हंगामा के साथ ही धरना प्रदर्शन किया। मजदूरों ने गेट जाम कर प्रबंधन विरोधी नारेबाजी किया। बताते चले कि बालू की कमी समेत अन्य कारणों से चासनाला कोयलरी की डीप माइंस और ऊपर सीम खदान का उत्पादन बंद है। महिला अत्याचार व विधि व्यवस्था की स्थिति भयावह, दीपक प्रकाश। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष एवं सांसद दीपक प्रकाश के नेतृत्व में एक प्रतिनिधिमंडल ने सोमवार को राजभवन जाकर राज्यपाल से मुलाकात की एवं राज्य के महिलाओं पर बढ़ते अत्याचार व गिरती कानूनी व्यवस्था पर एक ज्ञापन सौंपा। प्रतिनिधिमंडल में प्रदेश महामंत्री आदित्य साहू व रांची के महापौर आशा लाकड़ा सम्मिलित थे। बता दें कि मुलाकात के बाद मीडिया से बात करते हुए प्रकाश ने कहा कि आज राज्य विषम परिस्थितियों से गुजर रहा है, पूरे प्रदेश में भय और आतंक का वातावरण है। झारखंड में 490 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से एक सौ बावन, बोकारो सतहत्तर, देवघर बीस, धनबाद इकतीस, दुमका छः, पूर्वी सिंहभूम बावन, गढ़वा दस, गिरिडीह चार, गोड्डा छः, गुमला बारह, हजारीबाग पंद्रह, जामताड़ा चार, खूंटी आठ, कोडरमा सात, लातेहार आठ, लोहरदगा पाँच, पलामू चार, रामगढ़ उनतीस, साहेबगंज आठ, सरायकेला इक्कीस, सिमडेगा एक व पश्चिमी सिंहभूम से दस मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या छियानवे हज़ार आठ सौ बयालीस है, जबकि नवासी हज़ार सात सौ अस्सी लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ बयालीस की मृत्यु हो गई।
भारत में कुल संक्रमितों की संख्या पचहत्तर लाख चौरानवे हज़ार सात सौ छत्तीस है, जबकि सड़सठ लाख तीस हज़ार छः सौ सत्रह लोग स्वस्थ हुए और एक लाख पंद्रह हज़ार दो सौ छत्तीस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस पैंतालीस हज़ार चार सौ नब्बे मिले हैं, जबकि उनहत्तर हज़ार आठ सौ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। सोमवार को तीन की मौत हुई है, जो बोकारो, देवघर व पूर्वी सिंहभूम से एक एक की मौत हुई है। सोमवार को सात सौ उनहत्तर मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। राज्य में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची इक्कीस सौ छियासठ, पूर्वी सिंहभूम तेरह सौ अठारह, बोकारो तीन सौ तिहत्तर, धनबाद दो सौ चौरासी, सरायकेला दो सौ चौंसठ, कोडरमा एक सौ इक्यासी, गुमला एक सौ तिहत्तर, रामगढ़ एक सौ छियासठ, खूंटी एक सौ पैंसठ, हजारीबाग एक सौ इक्यावन, सिमडेगा एक सौ सत्रह, दुमका एक सौ चौदह, लातेहार एक सौ चार, पश्चिमी सिंहभूम तिरानवे, देवघर बानवे, जामताड़ा सड़सठ, गिरिडीह छियासठ, गढ़वा छियासठ, गोड्डा पैंसठ व चतरा से बासठ मरीज राज्य में फिलहाल एक्टिव हैं। झारखंड की सत्रह लड़कियों की तस्करी मामले में आज दर्ज होगी प्राथमिकी। बता दें कि सभी लड़कियों का कोरोना जांच किया गया। गुमला में दो हॉकी खिलाड़ियों की हत्या कर दी गई है। मुख्यमंत्री hemant Soren ने जांच रिपोर्ट मांगी है। झारखंड में खेलो इंडिया के बारह सेंटर चलेंगे। मुख्यमंत्री hemant Soren ने रघुवर दास को कुंठित सोच का बताते हुए राज्य की जनता से माफी मांगने को कहे हैं। बता दें कि सोशल साइट पर जारी वीडियो का हवाला देते हुए यह प्रतिक्रिया दी है। खूंटी जिला में पूजा पंडालों में घूम घूम कर एसडीओ ने पूजा गाइडलाइन के अनुपालन का निर्देश दिए हैं। राजधानी रांची के सदर थाना क्षेत्र में एक युवती के साथ दुष्कर्म करने का मामला प्रकाश में आया है। बता दें कि युवती मूल रूप से लोहरदगा की रहने वाली है। धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही। कल से आपको नियमित रूप से पच्चीस खबरें मिलते रहेंगे। तो चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें अपना सुझाव अवश्य दें। Thank you.